आउ संत महत्माओं परम प्यार से बोलिए धनिंकार जी बोलिए सत्गुरू माता सुदिक्षा सबंदर हर देबि सिंग जी महराजी कीज आउ संत महत्माओं एक जज साहब के पास एक ऐसा बिचत्र मुकदमा आया जिसे सुनने के बाद में जज़ भी हैरत में पड़े जीवन बहुत मुकदमे लड़े बहुत सारे केस लड़े आउ संत महत्माओं जज ने बताया मेरे जीवन में एक ऐसा केस ये ऐसा इससे पहले कोई ऐसा केस नहीं आया ये तो अपने तरीके का एक अलगी केस था बारे वा क्या केस जज ने कहा क्या केस आया पुरी लाइफ में अब मैं क्या इसमें बिचार करूँ मन्थन करूँ यानि मुझे सोचने प पहली बार एक ऐसा के जजसाब के सामने आया, दो भाई मुकदमा लेकर के आये, दोनों भाई सगे भाई थे, एक का सर फूटा हुआ था, और दूसरे की टांग तूटा हुई थी, आउ संत महातमाओ, कहरे जी, हमें मुकदमा कायम कराना है जजसाब, मुकदमा लडाना है, इ इसने मेरी टांग तूट दी, आउ संत महातमाओ, जजसाब कहते हैं, क्या हुआ था, जरह बिस्तार से बताईए, आपके साथ ऐसा क्यूं करा आपने सगे भाईयों ने, ऐसा तो बहुत कम लोग करते हैं, जसाब आपने किया, वो कहते हैं, जससाब हुआ था, इसने मेरा मक मनाया था, इसने बिल्डोजर चला दिया, मुझे गुस्ता आया, मैंने इसका सर फोर दिया, चुछा लगादाव तो इसमे तांगे तोड़ दी, आउ संतमातमाव, तो बूले हुआ क्या था, आपका मकान कहां है, और वो बुल्डोजर कहा है तो बोले बुल्डोजर किसने चलाया बोले बुल्डोजर बोले ये चलाना है आनता बोले बुल्डोजर भी इसने चलाया आउ संतमातमाओ तो वो बताते हैं कि ज़सा हुआ ऐसा हम एक चाय के खेले पर चाई पी रहते दोनों भाई जब चाई पी रहे थे तो मेरे दिमाग में एक विचार आया और मैंने विचार वो अपने एक काग़च पे लिखकर के इस भाई को दे दिया कि भाई मुझे ये एक सुन्दर सा मकान बनाना है ये जो पैसा आ रहा है ये जो हमारे पास पैसा इस मकान में हमें लगाना है तो बोले ठीक है इसमें क्या गलत बात कही आपने तो बोले इसमें पैंसिल निकाली और पैंसिल निकालना के प्रांत ये बोला हम इस पैसे को इसमें नहीं लगाएंगे हम इस पैसे से बैपार करेंगे बिजनिस करेंगे तो बोले वे आपकी भी बास सही है बिजनिस करना भी कोई बुरी बात नहीं है तो बोले फिर क्या हुआ इसने बोले मैं इस बात प्याड़ा रहा कि मकान बनना है ये इस बात प्याड़ा रहा है कि बिजनिस करना है इस पैसे से दोनों इस बात प्याड़े रहे आखिर बात इतनी गरमा गरामाट में इतनी जादा हो गई कि गुस्सा आ गया और इसने पैंसिल निकाल करके मेरे घर को तहसनेस कर दिया चार ओर से काड़ दिया पैंसल से इसने यानि बुल्डोजर चला दिया इसने मेरे मकान पर जस्ता थोड़ा मुस्कुराए बोले ठीक है बात तो सही है मकान काड़ दिया गया तो बुल्डोजर चल गया तो फिर बोले भई आपने बुल्डोजर चला दिया इनके मकान पर तो फिर आपने क्या करा बोले मैंने इसका सर फोड़ दिया गुस्ते में आन करके तो बोले फिर इसने क्या करा इसने एक डंडा उठाया इसने मेरी टांगे तोड़ दी तो अब हम एक दूसरे के पृद्ध जो है मुकदमा लिखवाएंगे हमें नयाय मिलना चाहिए आओ संत महतमाओ तो जशाब हसे कि वो बास्तम में अभी तो घर बना भी नहीं था अभी से ये हाल होगे काउजी घरों में इतना तो आओ संत महतमाओ हम क्या कर क्या रहे है अकसर लडाई जगडों के पीछे छोड़ी छोड़ी सी बाते होती है और वो बाते जब हमारी समझ से परे हो जाती है तो प्यारे संद तो वो बहुत बड़ा बिक्राल रुप जखडे का धरण कर लेती है भाई भाई के बीच में दिवार बन जाती है तनाब बन जाता है मुकदमे लड़े जाते हैं और आज ऐसी इस्तिती बनी हुई है आज संसार में भाई भाई के खिलाब कड़ा है आउ संतमातमाव तो अभी बास्तम में क्या है हमने अपने जीवन में निरंकार को आतम साथ नहीं किया है अभी बास्तम में हम ब्रह्म ज्यान को जान नहीं पाए हैं आउ संतमातमाओ एक बच्चे को फर्ष्ट किलास नर्सरी वाले बच्चे को पिक्चर के जरीए समझाया जाता है बेटा एफ और एपल तो वहाँ एपल की तस्वीर दिखाई जाती है यह एपल है लेकिन आउ संतमातमाओ को उस बच्चे से पूछे कि एपल का स्वाद कैसा होता है तो उस बच्चे को नहीं पता कि एपल का स्वाद कैसा होता है क्योंकि उसे तो रटाए जा रहा है कि एप फूर एपल कि एपल में सेव होता है आउ संत मातमाओ ठीक इसी प्रकार से ग्यान लेना केबल जानकार ही करना इतना है कि ये निरंकार है आउ संत मातमाओ जब तक हमने इसका स्वाद नहीं चखा अब स्वाद कैसे चखना आउ संत मातमाओ क्या हम निरंकार को घिरन कर सकते हैं जी हाँ हम निरंकार का स्वाद चख सकते हैं और जिस दिन हमने स्वाद चख लिया तो उस दिन हम आनंद होगा हमारी चहूर आउ संत मातमाओ सत्कुरू हमें इसारा दे रहे हैं कि हमें इस नंकार को अपने अंदर आतम साथ करना है आओ संतमातमाओ तनमंधन नंकार का है तो हमें इसके सुप्रद कर देना है अब जब तनमंधन तीन चीजे नंकार को दे दी तो संतमातमाओ फिर हमारा बचा क्या फिर लड़ाई जगड़े की इंसान के पास तीन ही बस्तुएं होती है या तो किसी का मन दुखी होता है या फिर तंसे दुखी होता है या फिर धंसे दुखी होता है इनी चीजों के पर दुनिया में बैर बिरोड लड़ाई जगड़े मान अपवान वाली बात है चली आ रही है और लड़ाई जगड़े पढ़ते चले जाते हैं तो आओ संत मातमाओ जिस मानम में मान नहीं है उस मानम का मान है तू आओ संत मातमाओ मान को त्याग दीजिए तो आपका मान ये नंकार बन जाएगा तो संतमातमाव आज हम ऐसी गलती ना करें आज केबल जानकारी लेने मातर से काम नहीं चलेगा कि मैंने ग्यान ले लिया और फिर वही बात जानकारी की वक्त आती है कि भाई ग्यान लेने के प्रांत भी तू पीडितवा परिसान क्यों है तो बात वही आती है कि एक जो ब्रह और उसने उस पारस पत्री को गाठ में बांध करके और रख दिया द्राम्मण देव ने कहा एक साल बाद आऊंगा जितना चाहे इतना सोना बना लेना और अपनी कंगाली को दूर कर लेना आओ संत महत्माव वो हम जैसा तुष बुद्धी व्यक्ति उस पारस पत्री को कपड साल भरी हालत देख करके बड़ा उसे आश्च्रे में पड़ जाता है बोले बैं क्या हुआ वो तो पारस पत्री थी तो वो कहता है जी वो तो मुझे ध्यानी ना रहा मैंने तुसे बांध के रख दिया कपड़े में बोले भई अब तो वो तुम मुझे बापस दे दे आओ संत मातमाओ यह हीरा जनम जो एक एक स्वांस यह जनम यह स्वांस जनम में नंकार ने दे दी हीरा है यह बैलु वेबिल है यह पारस पत्री है नंकार का सुम्रण इसे हमने डिब्बे में बंद करके रख दिया यही हम परेसान है यही हमारे जीवन में गमाते चले जा रहे ह संत मातमाओ किरपा करो सत्गुरु का इसारा समझें इसे अपने जीवन में आतम साथ कर लें और सिम्रन ज्यादे से ज्यादा करें तो बास्ता में हमारे जीवन का कल्याण हो जाएगा परमप्यार चे बोलिए संत मातमाओ धन्निंका जीवन